जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Arora IAS एकेडमी में। और ये हमारी अगली क्लास है पॉलिटी की सीरीज़ के अंतर्गत। और इस सीरीज़ का जो नाम, हम टॉपिक का नाम बताएं आपको, प्रस्तावना रहेगा, ठीक है। तो हमारी यही कोशिश है कि प्रस्तावना को लेकर जो आपके मन में दुविधा बनी हुई है कि इतनी बड़ी प्रस्तावना हम भारत के लोग से शुरू होकर के आत्मसमर्पित करते हैं 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक, जितनी क्लिष्ट शब्दावलियाँ हैं हम उनको सही तरीके से कराएं और उसके अलावा और जो जो चीज़ इसमें ऐड हुई हैं हम उनको भी सही तरीके से कराएं, ठीक है। तो आपने यदि हमारी इस पहली क्लास नहीं देखी है तो उसको आप अच्छे से देखिए, ये हमारी अगली कड़ी है पॉलिटी सीरीज़ के अंतर्गत। और मैं कोशिश करूंगा इस क्लास में जितने सारे कंसेप्ट हैं आपको एक सही तरीके से करवा पाऊँ, ठीक है। और दूसरी बात, दूसरी बात ये रहेगी इसमें कि आप इसके नोट्स बनाते चलें, इससे क्या होगा कि आपको रिवीजन करने में आसानी होगी। हालांकि पिछली सीरीज मैंने बनाई है, थोड़ी प्रॉब्लम ये हो गई कि मैंने इसको जूम नहीं किया था, लेकिन अब मैं कोशिश करूंगा ताकि शब्द दिखते रहें आपको और आप एक सही तरीके से आप इसको लिखते रहें, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो पहले हम इसी की बात कर लेते हैं, प्रस्तावना के बारे में ही थोड़ा बात कर लेते हैं। आखिर प्रस्तावना संविधान में लाई क्यों गई, पहले तो हम यही बात करते हैं। आखिर प्रस्तावना है क्या, इसकी ज़रूरत क्या पड़ी, आखिर ये संविधान का अंग है या नहीं। इसमें प्रस्तावना में पता है कई प्रकार के क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो कोशिश ये करना कि मैं जितने क्वेश्चन बोलते जाऊँ आप इनको याद रखना, ठीक है। तो पहला तो यही है कि आखिर प्रस्तावना संविधान में लाई क्यों गई, किसके माध्यम से लाई गई, उसकी तिथि क्या थी। उसके बाद आएगा इसमें कितने शब्द इसके मूल थे और कितने शब्द इसमें जोड़े गए। अगली बात यह आती है कि आखिर इसको कौन-कौन से इस पर वाद हुए, जैसे कि किस वाद में इसको संविधान का अंग नहीं माना, किस वाद में इसके लिए संविधान का अंग मान लिया है, और कौन-कौन से ऐसे वाद थे, जैसे कि हम कह सकते हैं कुछ तीन वाद हैं इसमें और कुछ व्यक्तियों ने इसके बारे में कुछ-कुछ बोला है, तो हम सारी चीज़ें कंप्लीट कराएंगे। तो मैं कोशिश करूंगा आप इस क्लास को आप अच्छे तरीके से देखेंगे और नोट्स बना लेंगे इसके, और मैं यहाँ से आप चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी लेते रहोगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहले तो यही बात करते हैं आखिर प्रस्तावना है क्या। देखो, अगर हम प्रस्तावना की बात करें तो पहली बात तो ये है, यदि हम प्रस्तावना की आपको एक रूपरेखा बताते हैं तब आपको एक अच्छे से समझ में आएगा। इसको थोड़ा जूम करते हैं और यहाँ पे आपको समझाते हैं। यदि हम प्रस्तावना की बात करें, जैसे कि सपोज करो ये हमारा मकान है, ठीक है, मकान है, और इस मकान को बनाने के लिए जो आधार होता है, ये हमारा क्या है, आधार, ये है हमारा आधार। इसका थोड़ा बहुत ज़्यादा बड़ा हो रहा है, इसका ये है आधार, ठीक है। तो आपको याद रखना है इसी प्रकार से जैसे कि जो प्रस्तावना है वो हमारे संविधान का आधार है। आधार किस सेंस में? आधार इस सेंस में जो हमारे संविधान के उद्देश्य थे, ये उन उद्देश्यों के बारे में बात करती है। अर्थात जो प्रस्तावना जो संविधान में पेश की गई थी वो तेरह दिसंबर तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को पेश की थी। किसने पेश की थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा पेश की गई थी। लेकिन याद रखना तब इसका नाम प्रस्तावना नहीं था, क्या था? उद्देश्य प्रस्ताव। यानी कि जो आप प्रस्तावना शब्द को पढ़ते हो, ये पहले प्रस्तावना शब्द ना होकर के एक उद्देश्य प्रस्ताव था। उद्देश्य प्रस्ताव किस लिए कहा है? उद्देश्य प्रस्ताव इसलिए बोला, जवाहरलाल नेहरू ने बोला था कि हम जिस संविधान को हम गढ़ने जा रहे हैं, यानी कि लिखने जा रहे हैं, उस संविधान का उद्देश्य क्या होगा, उसको लेकर के उन्होंने एक उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था संविधान सभा में। उसी को आगे चल करके कई नाम दे दिए गए, यानी कि प्रियम्बल उसे ही बोलते हैं, प्रस्तावना उसे ही बोलते हैं, ठीक है। ये सब इसी के नाम है, आपको कंफ्यूज ना होना है। तो आप एक बात समझ भाई, तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को जब संविधान सभा में नेहरू जी द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया गया, आगे चल करके यही उद्देश्य प्रस्ताव ने रूप किसका ले लिया? प्रस्तावना का रूप ले लिया। इसमें क्या था? इसमें कई सारी बातें थीं। बातें क्या थीं मैं आपको थोड़ा समझाना चाहता हूं। बात ये थी जैसे कि हम भारत के लोग, यहीं से शुरुआत होता है हमारी प्रस्तावना, हम भारत के लोग, ठीक है, इसमें भारत के लोग थे। उसके बाद जो हमारी संविधान सभा है वो क्या है? वो एक संप्रभु है, यानी कि उस पर किसी बाहरी शक्तियों का कोई प्रभाव नहीं है, हम निर्णय लेने में स्वतंत्र हैं। और इसके बाद उसमें कुछ लोकतांत्रिक शब्दों की बात की गई है, यानी कि हमारा जो लोकतंत्र है वो किस प्रकार है, वह लोकतंत्र अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है यानी प्रत्यक्ष लोकतंत्र है, तो हम कह सकते हैं हमारा अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है, यानी कि जनता के द्वारा लोग चुने जाएंगे, वही शासन करेंगे। उसके बाद इसमें स्वतंत्रताओं की बात की गई है, न्याय की बात की गई है, व्यक्ति की प्रतिष्ठा और अवसर की समानता की बात की गई है। तो ठीक है, इन सभी बातों को यदि हम एक ओवरव्यू में देखें तो जो संविधान सभा में जिन उद्देश्यों को ध्यान में रखकर संविधान लिखा जा रहा था, तो यही उद्देश्य संविधान के आधार थे। यानी कि अगर हम एक शब्द में बोलें प्रस्तावना आखिर है क्या, तो प्रस्तावना क्या है? संविधान का आधार है प्रस्तावना, जिस पर हमारा संविधान लिखा गया। ठीक है, तो आगे हम चलो अब शुरुआत करते हैं। आपको इतना मैंने आप बता दिया, लेकिन ये सारी चीज़ आगे आएंगी, आप नोट करते चलना। ओके, तो हम इसको थोड़ा जूम करते हैं और आपको शुरुआत से बताते हैं। एक मिनट, चलिए शुरुआत करते हैं। तो पहले हम इसी को लेकर चलते हैं, प्रस्तावना को ही लेकर चलते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको जो प्रस्तावना की जो परिभाषा बताई है वही परिभाषा है, लेकिन एक फैक्ट बताना मैं आपको भूल गया। फैक्ट ये था, यानी कि उद्देश्य प्रस्ताव को जब 13 दिसंबर 1946 को जब पेश किया गया था तो इसे संविधान सभा के द्वितीय वाचन में इसे स्वीकार कर लिया गया था, ठीक है। द्वितीय वाचन में इसे स्वीकार कर लिया गया और इसे संविधान का अभिन्न अंग माना गया। और इसके बाद यदि एक और बात आती है, बात यह आती है क्या हम संविधान जो प्रस्तावना है क्या उसमें संशोधन कर सकते हैं? जी कर सकते हैं, क्योंकि संविधान का भाग है। एक बार संशोधन हुआ है इसमें, जो बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में हुआ था, जैसे कि प्रस्तावना में एक बार संशोधन हुआ है, प्रस्तावना में एक बार संशोधन हुआ है। कब हुआ है? बयालीसवां संविधान, आपको ये याद रखना है, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में हुआ है, ठीक है। इसमें क्या संशोधन हुआ था? तीन शब्द जोड़े गए। पहला शब्द था हमारा समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। ये तीन शब्द जोड़े गए। मैं इनका अर्थ बताऊंगा आपको, और जो भी इनमें और बहुत सारी बात होंगी वो भी मैं आपको व्यवहारिक तरीके से बताऊंगा, ठीक है। तो आप इसको याद रखना। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं अब अच्छे तरीके से। और ये हो गया पूरा इरेज। चलिए अब हम बात करते हैं आखिर प्रस्तावना की शब्दावली की, ठीक है। तो देखो क्या है, संविधान का परिचय एवं भूमिका और संविधान का सार, यानी कि यह हमको यह ज्ञात करवाएगा कि आखिर संविधान का उद्देश्य क्या है, संविधान का सार क्या है। तो ये सारी चीज़ हमको कहाँ से पता चल जाती है? प्रस्तावना से। देखो एक सेंस में और ये महत्वपूर्ण कैसे है, जैसे कि यदि कोई बाहरी व्यक्ति है, सपोज करो हमारे भारत का कोई व्यक्ति नहीं है, अगर कोई विदेशी व्यक्ति है, अगर कोई विदेशी व्यक्ति है, ठीक है, अगर कोई विदेशी व्यक्ति है और वो हमारे प्यारे भारत में आना चाहे, ठीक है, हमारे भारत में आए और वो ये जानना चाहे कि आखिर इनके जो देश का जो संविधान है वो कैसा है, ठीक है, तो वो क्या करेगा, तो और वो हमारे किसी भारतीय व्यक्ति से मिले मिले उससे कहे कि भाई हमें आपका जो पूरा संविधान है उसे पढ़ने का समय नहीं है और हम चाहते हैं कि आप कोई एक ऐसी लिस्ट, ऐसी सूची हमें दो जिससे हम आपके संविधान को जान सकें, मतलब पहचान सकें, उसके उद्देश्य जान सकें। तो ये व्यक्ति क्या करेगा, ये जो भारतीय व्यक्ति है ये उसे क्या दे देगा, प्रस्तावना दे देगा, उसके हाथ में पकड़ा देगा प्रस्तावना को, ठीक है, उसके हाथ में ये प्रस्तावना को पकड़ा देगा और वो कहेगा कि यदि आप सही तरीके से यदि प्रस्तावना को पढ़ लेते हो तो हमारे जो भारत में जो संविधान रचा गया है आप उसके उद्देश्य को जान पाओगे, ठीक है, कि किन किन व्यक्तियों को स्वतंत्रता दी गई है, क्या क्या मतलब ऐसी कौन कौन सी चीज़ है, ऐसी कौन कौन सी शासन प्रणाली है, क्या उन कौन से सिस्टम है, तो उन सब के बारे में आप जान पाओगे प्रस्तावना के माध्यम से। तो आपको समझ में आया कि प्रस्तावना कितना महत्वपूर्ण है। तो ये क्या है, हमारे देश का जो संविधान है उसका उद्देश्य बता देगी ये प्रस्तावना। तो चलिए हम आते हैं अपने मेन टॉपिक पे। बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, इसमें उन्नीस सौ छिहत्तर में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द को शामिल किया गया। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, इस पर स्टार लगा लेना, क्वेश्चन यहीं से बनेगा। बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, अखंडता। लेकिन एक बात याद रखना, यहां पर हम धर्मनिरपेक्ष ना करके हम पंथ निरपेक्ष की बात करेंगे, पंथ निरपेक्ष की बात करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन में कोई भी आए आपको वही लगाना है, हालांकि एक ही आएगा, या तो धर्मनिरपेक्ष आएगा या पंथ निरपेक्ष आएगा। तो मैं आपको इस शब्दावली का भी अर्थ समझाऊंगा। आगे है प्रस्तावना किस पर आधारित है? प्रस्तावना उद्देश्य प्रस्ताव पर आधारित है। मैंने बताया था जब जवाहरलाल नेहरू जी जिस उद्देश्य को लेकर के आए थे, जिस प्रस्ताव को संविधान सभा में लेके आए थे, उसी को आगे चलकर प्रस्तावना बोल दिया गया, ठीक है। तो उद्देश्य प्रस्ताव ही क्या था? प्रस्तावना थी। अब आगे हम बात करते हैं, एन ए पालकीवाला ने इसे संविधान का परिचय पत्र कहा है। यहां पर भी स्टार लगा लेना आप, आपसे पूछ लेगा कि संविधान का प्रस्तावना को संविधान का परिचय पत्र किसने बोला है, तो एन के एन ए पालकीवाला ने इसे संविधान का परिचय पत्र बोला है। ये आपका फैक्ट कंप्लीट हो गया। अब हम अपनी प्रस्तावना की बात कर लेते हैं। हालांकि इन शब्दावलियों को मैं और डिटेल में आपको बताऊंगा, लेकिन एक संविधान को जो प्रस्तावना है आपको याद, देखो यदि आप स्टेट PCS का एग्जाम दे रहे हो या फिर यूपीएससी का एग्जाम दे रहे हो तो आपको प्रस्तावना को याद करना पड़ेगा। कोशिश करना दस पंद्रह मिनट देना और आप प्रस्तावना को आपको एज इट इज याद होना चाहिए, ताकि आपसे इंटरव्यू में पूछ सकते हैं। आपको प्रस्तावना से ही क्वेश्चन बनना था डायरेक्ट, मतलब शब्दों का हेर फेर करके तुमसे क्वेश्चन पूछ लेगा, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत कहां से होती है? हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी कोमा धर्मनिरपेक्ष कोमा लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए और इसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्त, धर्म, विश्वास, उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता, अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए संकल्पित होकर अपनी इस संविधान सभा में आज 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मसमर्पित करते हैं। ये थी हमारी प्रस्तावना, जो मूल प्रस्तावना है।
और इस प्रस्तावना का मैं आपको सार बताऊंगा, अर्थ बताऊंगा, लेकिन इनकी जो शब्दावलियां हैं उनको भी एक डिटेल में आपको आगे इसी वीडियो में आगे मैं कोशिश करूंगा बताता चलूं। तो हम पहले हम यहीं पे बात कर लेते हैं आखिर इस शब्दावली का मतलब क्या है। पहले शब्द को उठाते हैं हम, हम भारत के लोग। हम भारत के लोग, इस शब्द का मतलब क्या है? हम भारत के लोग से तात्पर्य यह है, यानी कि जो संविधान सभा में जो व्यक्ति बैठे हैं, संविधान को बना रहे हैं, ठीक है, उन व्यक्तियों को हम लोगों ने ही भेजा है, यानी कि उनका अप्रत्यक्ष तरीके से चुनाव हुआ है और हम भारत के लोगों ने ही उनको संविधान सभा में भेजा है। यानी कि भारत की जनता जो है, भारत की जनता है, उस पर जो शासन व्यक्ति करेगा वो हमारे द्वारा भेजा गया व्यक्ति ही हम पर शासन करेगा। पहले शब्द का ये मतलब हुआ। आगे है भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, इसका मतलब क्या है? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का मतलब है कि जो हमारी संविधान सभा बन रही है और हमारा जो भारत है वह उस पर किसी विदेशी शक्ति का कोई अधिकार नहीं होगा, यानी कि हम अपने आंतरिक और बाहरी मामले में निर्णय लेने में स्वतंत्र हैं। हम कह सकते हैं, आप वो ये इस प्रकार से सोच सकते हो जैसे कि कोई व्यक्ति है और वो व्यक्ति किसी विदेशी देश के अंडर में है, तो उस पर पूरा अधिकार किसका होगा? उस विदेशी व्यक्ति का होगा। लेकिन जब वो व्यक्ति जब अपने गांव, अपने देश में आ जाएगा तो वो स्वतंत्र होगा, अपना पर्सनल मैटर और बाहर का मैटर, यानी कि उस व्यक्ति पर ना तो किसी बाहरी दबाव होगा और ना ही कोई किसी का अपने आंतरिक वो मतलब कह सकते हैं दबाव होगा, ठीक है। वो अपनी बाहरी निर्णय लेने में और आंतरिक निर्णय लेने में स्वतंत्र होगा, यानी कि जो हमारा भारत है वो हमारे आंतरिक और बाहरी निर्णय लेने में स्वतंत्र है। बाहरी निर्णय डिसीजन कैसे हो सकते हैं? जैसे कि मतलब विश्व स्तर पर, विदेशी स्तर पर। ऐसा नहीं होगा कि जो हमारी विदेश विभाग है किसी दूसरे व्यक्ति यानी कोई दूसरा देश चला रहा हो, ऐसा नहीं है। हमारे जो सारे विभाग हैं, यदि कोई विश्व स्तर की बात आती है फिर भी भारत सरकार अपने निर्णय खुद ही लेती है। आगे हम बात करते हैं समाजवादी। ये समाजवादी शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में डिटेल में मैं इसी वीडियो में बताऊंगा आपको, या फिर अगली वीडियो आएगी हमारी तो मैं इसको थोड़ा आपको संक्षेप में बता देता हूं। समाजवादी शब्द का मतलब है यानी कि समाज में गरीबी, उपेक्षा, भुखमरी और विषमता, ऐसी स्थिति को समाप्त करना। हमारे नेहरू जी थे, वो समाजवादी सिद्धांत से काफ़ी प्रभावित थे। और आप देखते हो जब हमारा देश आज़ाद हुआ, आज़ाद होने के बाद जब संविधान लागू हुआ और संविधान लागू 26 जनवरी 1950 के बाद, तो क्या था, देश की स्थिति बहुत बेहतर नहीं थी, बहुत समस्याएं थीं, क्योंकि अंग्रेजों ने हमारे देश को इस कदर लूटा कि हमारे पास ना तो अच्छे रिसोर्सेज छोड़े, ना तो संपत्ति छोड़ी, मतलब बहुत सारी चीज़ों को तहस नहस कर दिया। हमारी स्थिति ऐसी हो गई थी, बहुत बेकार स्थिति में थे हम लोग।
तो उसी को देखते हुए नेहरू जी की जो नीति थी वो समाजवादी नीति पर आधारित थे, ठीक है। उसके बाद इस नीति में यही था, गरीबी, भुखमरी और जो आर्थिक विषमता है, माने किसी के पास बहुत ज़्यादा संपत्ति है, किसी के पास कुछ नहीं है, तो इन विषमताओं को समाप्त करना उद्देश्य रहेगा सरकार का। ये शब्द जोड़े गए बाद में। धर्मनिरपेक्ष, इसका मतलब क्या है, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया है कि जो राज्य है या भारत है वो क्या रहेगा, तटस्थ रहेगा। तटस्थ का मतलब क्या है कि इसमें एक चीज है कि अगर भारत सरकार, भारत में जितने भी धर्म हैं, भारत सरकार किसी भी या राज्य सरकार किसी भी धर्म का पक्ष नहीं लेगी, उसके लिए सभी धर्म समान है। लोकतांत्रिक क्या, क्या मतलब है? लोकतांत्रिक का मतलब है यहाँ पर जैसे कि हमारा जो शासन है, हमारा देश है, उसमें व्यवस्था कैसी है, लोकतांत्रिक है या गैर लोकतांत्रिक है। तो हम बात कर सकते हैं हमारी जो शासन, हमारी जो देश में शासन व्यवस्था है वो लोकतांत्रिक मान सकते हैं हम। कैसी? अप्रत्यक्ष लोकतांत्रिक, यानी कि हमारे द्वारा चुने हुए व्यक्ति ही हम पर शासन करते हैं। ओके, आगे बात आती है गणराज्य। गणराज्य का मतलब क्या है कि भारत में जितने महत्वपूर्ण पद हैं, भारत में जितने राजनीतिक महत्वपूर्ण पद हैं, वंशानुगत, यानी कि ऐसा नहीं होगा कि अगर किसी के पिताजी हैं किसी उच्च पद पर, सपोज करो किसी के पिताजी हैं, अगर कोई व्यक्ति राष्ट्रपति है, ठीक है, और वो व्यक्ति हटने के बाद उसका बेटा राष्ट्रपति बनेगा, ऐसा हमारे देश में बिल्कुल नहीं है। आपको ये बात याद रखनी है, मतलब वंशानुगत को खत्म कर दिया गया है। और क्या है कि जो महत्वपूर्ण राजनीतिक पद हैं उन पर आप चुनाव लड़के ही उन पदों को प्राप्त कर सकते हो। अगला है, इसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। इसका मतलब क्या है, सामाजिक न्याय क्या है? सामाजिक न्याय से मतलब आप जैसे सोशल जस्टिस की बात करते हैं हम, हमारे समाज में क्या है, एक ऐसे वर्ग होते हैं, मतलब उनको हम इस आधार पर कह सकते हैं, उनके साथ जातिगत, नस्ल के आधार पर, ठीक है, धर्म के आधार पर कोई हम भेदभाव ना करें उनके साथ। उसके बाद आर्थिक न्याय क्या है? आर्थिक न्याय इस प्रकार से कह सकते हैं जैसे कि जो आर्थिक विषमता होती है, संपत्ति को लेकर के विषमता होती है, आपने देखा होगा जैसे कि आज़ादी के बाद जो भूमि सुधार कानून आए थे, उसके बाद भूमि अधिग्रहण कानून आए थे, तो उनमें क्या यही हुआ था, उनमें जिनके पास जो जमींदार थे उनके पास बहुत बड़ी-बड़ी मात्रा में संपत्तियां थी, तो उनकी स-, जैसे किसी किसी पर मतलब 500 बीघा जमीन है और उसी के गांव में किसी व्यक्ति पर 1 बीघा जमीन नहीं है, तो क्या हुआ था, उन जमींदार थे उनकी संपत्तियों का एक निर्धारण कर दिया था कि आप संपत्तियों को इतनी संपत्ति ही आप रख सकते हो और जो बाकी संपत्ति है आपको जिनके पास संपत्ति नहीं है उनको देनी पड़ेगी। तो इस आधार पर क्या है, ये हमारा कह सकते हैं एक आर्थिक स्तर पर न्याय हुआ।
उसके बाद क्या है, राजनीतिक न्याय। राजनीतिक न्याय से तात्पर्य क्या है? राजनीतिक न्याय से तात्पर्य यह है जैसे कि या तो किसी राजनीतिक उच्च पद पर पहुंचने की बात हो, या फिर जो दफ्तर हैं, सरकारी दफ्तर हैं, उन पर जाने की बात हो, सरकार तक अपनी बात पहुंचाने की बात हो, तो इन सब बातों को क्या है, इस राजनीतिक न्याय में समावेश है। यानी कि ऐसा ना हो कि हमारी बात सरकार तक पहुंचे ही ना, हम सरकारी दफ्तरों, जो सरकारी दफ्तर हैं, हमारा उनमें प्रवेश ही ना हो। तो इन सब बातों को इसमें ख़त्म करके ये सब सारी चीज़ जोड़ी गई हैं। यानी कि राजनीतिक अधिकार तभी प्राप्त होंगे जब जब हमको सरकार तक हमारी बात पहुंचे, हम सरकारी दफ्तरों में आसानी से पहुंचें और हम राजनीतिक जो पद हैं उनको हमारे साथ कोई भेदभाव ना हो, हम सही तरीके से वहां पहुंच जाएं। अगली बात आती है विचार, अभिव्यक्ति, धर्म, विश्वास, उपासना की स्वतंत्रता। इसका मतलब क्या है? यदि आपने मौलिक अधिकार पढ़े होंगे या फिर मैं पढ़ाऊंगा आपको, आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक यही बात बोली गई है। यानी कि भारत में जितने भी नागरिक हैं उनको अपनी बात रखने का अधिकार है, किसी भी धर्म को मानने का अधिकार है, और कह सकते हैं पूजा पाठ, किसी भी परंपरा को मानने का अधिकार है। लेकिन वो परंपरा ऐसी ना हो, ऐसी ना हो कि किसी व्यक्ति का अहित हो या फिर आपका ही अहित हो। अब सपोज करो यदि आप लंबे समय तक यदि आप उपासना करते हो, आप उपवास करने बैठे आती हो और आपके प्राण चले आए, इससे क्या होगा? आपको नुकसान होगा, सरकार आपको रोक सकती है। आप ये कहो कि नहीं ये तो हमारे धर्म का हिस्सा है, तो इस पर सरकार एक्शन ले सकती है। क्योंकि आर्टिकल 21 ये कहता है कि जो आपको क्या है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है, लेकिन आप यदि स्वस्थ हो, ठीक हो और आप अपने प्राण त्यागना चाहो, आपको यह अधिकार नहीं मिलेगा, आपके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। अगली बात करते हैं हम प्रतिष्ठा और अवसर की समानता। प्रतिष्ठा का मतलब क्या है? प्रतिष्ठा का मतलब है जो पद है, अगर कोई व्यक्ति किसी पद पर जाता है तो वो व्यक्ति पद का रौब ना दिखाए, हम उसका सम्मान करेंगे, उस व्यक्ति के रूप में सम्मान करेंगे, ना कि उसके पद के रौब के रूप में सम्मान करेंगे। सपोज करो किसी व्यक्ति को कोई उच्च पद मिल जाता है और वह व्यक्ति रौब दिखाना शुरू कर दे कि नहीं मैं तो ये हूं, मैं तो वो हूं, तो इस प्रकार से क्या है, उसकी शक्तियों को, उसके विशेषाधिकारों को सीमित करना और उसे जो सम्मान देना चाहिए वो एक व्यक्ति के रूप में देनी चाहिए, यानी कि व्यक्तिवाद की अवधारणा को विकसित किया गया है। आगे जो शब्द है हमारा वो है शब्द अवसर की प्रतिष्ठा हो गया, अवसर की क्षमता। यानी कि आपको एक बात याद रखनी है, जो हमारा देश है उसमें क्या है, महिलाएं, बच्चे, दिव्यांग और अब तो ट्रांसजेंडर, तो ये एक ऐसे वर्ग हैं, तो इन वर्गों को क्या है, ये खुद को असहाय महसूस ना करें।
ठीक है, इनको क्या है, इनके लिए हमें समान अवसर उपलब्ध कराने हैं। यानी कि अगर कोई दिव्यांग व्यक्ति है, कोई विकलांग व्यक्ति है, और हम क्या करें, उच्च पदों के लिए उनके लिए कोई ऐसा क्राइटेरिया फिक्स करते हैं कि आपको इन पदों पर आप नहीं जा सकते, ऐसा नहीं होना चाहिए। यदि एक स्वस्थ व्यक्ति, एक अच्छा व्यक्ति जिन पदों पर जा सकता है, उन्हीं पदों पर ट्रांसजेंडर, महिलाएं, दिव्यांगजन, इन सभी व्यक्तियों को भी उन पदों पर पहुंचने का पूरा अधिकार होना चाहिए। नहीं तो अगर ऐसी स्थिति नहीं होगी, सपोज करो कोई व्यक्ति मतलब दिव्यांग व्यक्ति है और वह क्या है, सिविल सेवा की परीक्षा पास कर लेता है, अच्छी रैंक भी ले आता है, और आप उसको ए ग्रुप की पोस्ट ना दें, किन आधार पर ना दें कि यह व्यक्ति क्या है, चलने फिरने में अक्षम है, ठीक है, और और शारीरिक समस्याएं हैं, तो हम इसे इतना बड़ा पद नहीं देंगे, ये संभाल नहीं पाएगा। ऐसा कोई भी कानून या कोई भी प्रावधान नहीं होना चाहिए। और इसीलिए जो हमारे जो कह सकते हैं संवेदनशील वर्ग हैं, इसमें महिलाएं, ट्रांसजेंडर, दिव्यांग और ये सब बुजुर्ग व्यक्ति आते हैं, बुजुर्ग, ताकि इनको क्या है एक अच्छे अवसर मिल सके, ये आपको ठगा महसूस ना करें, आपको कमजोर, निसहाय, असहाय महसूस ना करें। इसलिए ये सब बातें क्या है इसमें जोड़ दी गई हैं। अगली बात आती है, ये होगी व्यक्ति गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता। अब बात आती है राष्ट्र की एकता और अखंडता, ये शब्द बहुत महत्वपूर्ण है। राष्ट्र की एकता और अखंडता से तात्पर्य क्या है? देखो हमारे देश में क्या है, शुरुआत से ही आपने देखा होगा कई सारी समस्याएं जन्म लेती आई हैं और उनका निपटारा सौभाग्यवश अभी तक नहीं हो पाया। जैसे कि क्षेत्रवाद की समस्या है, सांप्रदायिकता है, दंगे फसाद और बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं जिनसे क्या है देश में एक विभाजन की स्थिति आई भी। अब क्या है तो ऐसी जो स्थितियां हैं वो किसी भी देश के लिए उचित नहीं है। तो क्या होगा, हमें राष्ट्र में क्या है एकता स्थापित करनी है, अखंडता होनी चाहिए। अखंडता मतलब हमको कोई विभाजित ना कर पाए, ना तो जाति के आधार पर, ना धर्म के आधार पर, ना ही सांप्रदायिकता, ना क्षेत्रवाद के आधार पर। तो जितनी भी ऐसी जो कह सकते हैं हम प्रथाएं हैं जिनसे देश का विभाजन हो, राज्य का विभाजन हो और कैसे टकराव की स्थिति हो, दंगे फसाद हो, तो इन सब चीज़ों को क्या बिल्कुल ख़त्म करना है और पूरा राष्ट्र क्या है एक होना चाहिए और हम बिल्कुल हमें अखंडता होनी चाहिए। तो ये शब्द शब्द हो गए सारे। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, भाई बंधुता बढ़ाने के लिए संकल्पित होकर, मतलब भाईचारे की भावना बहुत जरूरी है। यदि भाईचारे की भावना नहीं होगी तो आप सोच सकते हो, यदि आपका पड़ोसी है, यदि आप में यदि भाईचारे की भावना नहीं होगी तो आपको समस्याएं आने लगेंगी, तो बहुत सारी आप समस्या को सामना करोगे। लेकिन यदि भाईचारा होगा तो हमको आंतरिक रूप से शांति का आभास होता है, हमको बहुत अच्छा लगता है। यदि हमारे आसपास यदि खुशनुमा माहौल है, भाईचारे की भावना है, तो सब कुछ अच्छा होता है। हमारे जितने सारे कार्य हों वो धीरे धीरे आसानी से ख़त्म होते चले जाते हैं, हमको पता भी नहीं चलता है।
और सबसे बड़ी बात होती है कि जो सुरक्षा की बात आती है कि किसी व्यक्ति को अगर कोई खतरा है तो क्या होगा, हम बॉडीगार्ड रखेंगे या फिर हम क्या पुलिस को इन्फॉर्म करेंगे, हमको सुरक्षा चाहिए भाई। लेकिन यदि स्थिति ऐसी हो कि भाईचारा हो सब तरफ, हमारे सब लोग सहायता करने वाले हों, तो शायद ऐसी स्थिति नहीं आएगी। आगे बात क्या करता है, आगे यही बात करता है संविधान सभा जब बनकर, जब संविधान सभा ने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जब संविधान को आत्म देखो ये शब्द हैं कुछ, एक तो अंगीकृत करना, अधिनियमित करना और आत्मसमर्पित करना। इनका मतलब क्या है, हमने अंगीकृत किया मतलब हमने उसको अपनाया, अधिनियमित किया मतलब क्या है, कुछ ऐसे प्रावधान थे जो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही लागू हो गए थे। आत्मसमर्पित वही बात, ठीक है। तो हमने क्या है, हमने संविधान को अपनाया है, कुछ नियम है अभी से लागू हो जाएंगे, जैसे कि पाँच छः सात, ठीक है, मतलब जो कह सकते हैं हम नागरिकता संबंधी जो प्रावधान थे वो तभी वो लागू हो गए थे। कुछ और आर्टिकल थे वो तुरंत ही लागू हो गए थे, लेकिन जो बचे आर्टिकल थे वो लागू हुए थे 26 जनवरी 1950 के बाद लागू हुए थे, लेकिन कुछ संविधान के अनुच्छेद पहले ही लागू हो गए थे। मैं आपको बताऊंगा कौन-कौन से आर्टिकल हैं वो पहले ही लागू हो गए थे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपने संविधान की जो प्रस्तावना है उसको अच्छे से समझ लिया होगा, और आप इस वीडियो को एक बार रिमाइंड करके दोबारा देखना और जो चीज़ समझ में ना आए उनको। और मेरी कोशिश यही है कि मैंने आपको अच्छे से पूरा एक्सप्लेन किया है और आपने नोट भी कर लिया होगा, क्योंकि ध्यान रखना किसी भी किताब में इस तरीका से नहीं समझाया गया है। तो मेरी कोशिश यही है कि अब इन्हीं शब्दावलियों को और एक बेहतर तरीके से मैं लिखित रूप में आपको दिखाऊंगा ताकि आप इसके नोट्स बना सको। तो और हम बात कर लेते हैं, अब हम बात करते हैं इसकी शब्दावली के बारे में, ठीक है। तो शब्दावली के बारे में हम बात करें तो कुछ शब्द हैं इसके। प्रस्तावना के तत्व। तो वीडियो खत्म होने से पहले कुछ हेडिंग है, इसके बाद जो हमारा अगला जो नेक्स्ट पार्ट आएगा हम उसमें कंप्लीट करेंगे शब्दावलियों को। इससे पहले हम कुछ शब्द देख लेते हैं। अब जो प्रस्तावना के तत्व कौन-कौन से हैं, <coughs> सॉरी, तो ये प्रस्तावना के तत्व के बारे में हम बात कर लें। आप चाहो तो इसको नोट कर लेना, मैं और थोड़ा जूम कर देता हूँ इसे अच्छे से ताकि आप इसे नोट कर सकें। इसकी बात करते हैं हम, ठीक है। अधिकार का स्रोत, यानी कि जो प्रस्तावना है इस प्रस्तावना के अधिकार का स्रोत क्या होगा, प्रस्तावना के अधिकार का स्रोत क्या होगा, ध्यान रखना भारत की जनता। जो प्रस्तावना को जो शक्ति मिलेगी वो कहां से मिलेगी, भारत की जनता से मिलेगी। अगली बात है, यह दर्शाती है कि, थोड़ा और हल्का जूम करता हूं इसे, ठीक है, ओके। यह दर्शाती है कि भारत एक संप्रभु भारत एक संप्रभु, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक व गणतांत्रिक राज्य व्यवस्था वाला देश है। न्याय, स्वतंत्रता, समता व बंधुत्व संविधान के उद्देश्य हैं, मैंने आपको बताया है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान लागू हुआ। तो ये कुछ तथ्य हैं, कुछ फैक्ट हैं, आपको उनको याद रखना है। और मैं कोशिश करता हूं कि जो अगली जो शब्दावली है, ये शब्दावली है, ठीक है, और इस शब्दावली को हम अगले वीडियो में कंप्लीट करेंगे, क्योंकि इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं मुझको जो बतानी है, ताकि आप इनको और अच्छे तरीके से समझ सको। तो मैं आशा करता हूं कि आपने वीडियो को अच्छे तरीके से देखा होगा और जो मैंने चीज़ें बताई हैं आपने उनको सुना होगा, समझा होगा। Thank you, thank you so much. और बताने वाले एक बात और मैं आपको बता दूं कि जो हमारी अगली सीरीज चलेगी वो मॉडर्न हिस्ट्री को लेकर के चलेगी। तो उस मॉडर्न हिस्ट्री में मैं आपको दिखा देता हूं, ये कुछ नोट्स आपको दिखा देते हैं हम। इसमें क्या है, दो तीन बुकों का मिश्रण है, जो एडवांस स्तर की बुकें हैं उनको भी हमने इसमें कंपाइलेशन किया है और इन्हीं के माध्यम से हम आपको पढ़ाएंगे। यानी कि बुक होंगी लेकिन बुकों को क्या है, टू द पॉइंट और उनको क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में हम आपको पढ़ाएं, ताकि आपकी जो रिवीजन करने की जो दिक्कत होती है वो सारी दूर हो जाए। ठीक है, तो चलिए अगली वीडियो का हम इंतजार करते हैं और मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो को आप सही तरीके से देखोगे और अपने नोट्स भी बना लोगे, क्योंकि ध्यान रखना प्रस्तावना से क्या होता है ना, प्रस्तावना से क्वेश्चन आते हैं, बहुत कंसेप्चुअल क्वेश्चन आते हैं, लेकिन जो वनडे स्टेट PCS के एग्जाम होते हैं उनमें डायरेक्ट पूछा जाता है कि इस शब्द से आशय क्या है, इस शब्द को कब जोड़ा गया, इसकी डेट क्या थी, कब पेश किया गया है। तो ये सब सारी बातों को आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए।